गुजरात में चुनावी प्रिचार अपने चरम पर है और सत्ता पर काबिज होने का सपना देख रही कॉंग्रेस जुनता को लुभाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती इसलिए राहुल सरेकर पूर्वित्यमंत्री पीची दंबरम तक जीएस्टे और गुजरात के विकास पर बीजेपी को घेरे हुए हैं राहुल के साथ साथ आज कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता पीची दंबरम ने भी कहा कि सच में गुजरात का विकास पागल हो गया है जिसमें पूरा योगदान बीजेपी का है कॉंग्रिस के बरिष्ट नेता पी चीदंबरम ने आर्थिक निटियों को लेकर मोधी सरकार पर निशान असाधा चीदंबरम ने कहा कि गुजरात में विकास सच्च में पागल हो गया है तभी तु जनता बुनियादी सुविधा के लिए तरस रही है कॉंग्रिस पार्टी की तरफ से गुजरात चेंबर ओफ कॉमर्स एंड इंडरस्ट्री में आयुजित कारिक्रम में बोलते हुए उन्हेंने कहा कि गुजरात में विकास की सच्चाई यही है कि 22 सालों से बीजेपी ने केवल जनता को लूटा है इसलिए आज युवाओं के हाथ में रोजकार नहीं है और किसान तरस रही है गुजरात मॉडल पर सवाल उढ़ानी के साथ साथ उन्होंने के इंडिसरकार की बुलेट ट्रेन परियुजना को भी आड़े हाथ हु लिया पीची दंबरम ने कारुबारियों से कहा कि बुलेट ट्रेन का सपना तो जनता को दिखा दिया गया लेकिन हकीकत क्या होगी वो आने वाला वक्त ही बताएगा कहीं बुलेट ट्रेन भी भारती रेल की तरह ना बन जाए पीजेपी को लोगसभा में मिले पुर्ण बहुमत का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि इस तरह के जनमत के साथ कुछ भी किया जासकता है जईस्टी गुलेकर जेटली पर हमला बोलते हुए उन्होंने कहा कि बहुमत के साथ हम फाइनेंस सेक्टर में पूरी तरह सुधार कर सकते थे हम करीब करीब आदर्श रूप में जिएस्टी पारित कर सकते थे इस तरह कि बहुमत के साथ कोई भी कानून बदला जा सकता है लेकिन जेटली साहब नुकसान के अलावा कुछ नहीं कर रहे हैं चिद कर रहे हैं